नमस्कार सभी को, भारत भूगोल के महत्वपूर्ण प्रश्न आइए शुरू करते हैं। तो पहला है, अरावली पर्वत श्रृंखला का अत्यधिक विस्तार किस राज्य में है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, अरावली पर्वत श्रृंखला का लगभग 80% विस्तार राजस्थान में है। और आपको बता दें कि दक्षिण में गुजरात के पालमपुर से शुरू होकर राजस्थान से होते हुए दिल्ली तक 800 किलोमीटर की लंबी पर्वत श्रृंखला है। इसका 80% भाग राजस्थान में है और यह सबसे पुराना पर्वत है। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना अथवा ओल्डेस्ट पर्वत है, तो अरावली पर्वत सबसे पुराना पर्वत है। और इस अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर माउंट आबू पर गुरु शिखर है, जिसकी ऊंचाई 1722 मीटर है और माउंट आबू पर ही जैन धर्म का प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर भी स्थित है। तो ये दिलवाड़ा मंदिर भी पूछा जा सकता है कि किस पर्वत श्रृंखला पर दिलवाड़ा मंदिर स्थित है, तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, नोट्स इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट है, किन दो पर्वत श्रेणियों के बीच नर्मदा भ्रंश घाटी है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, विंध्याचल और सतपुड़ा पर्वत श्रेणियों के बीच नर्मदा नदी है। और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के नीचे ताप्ती नदी बहती है। और ये नर्मदा और ताप्ती नदी दो ऐसी नदियां हैं जो कि भ्रंश घाटी से होकर के बहती हैं और ये बंगाल की खाड़ी की जगह अरब सागर में जाकर के गिरती हैं। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि भ्रंश घाटी से बहने वाली कौन सी नदियां हैं, तो ये नर्मदा और ताप्ती। आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हिमालय की तलहटी। नेक्स्ट है हिमालय की तलहटी श्रृंखला को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, हिमालय की तलहटी श्रृंखला को शिवालिक के नाम से जाना जाता है। यानी कि हिमालय के सबसे नीचली जो श्रृंखला है वो शिवालिक है। नेक्स्ट है कार्डेमम की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, कार्डेमम की पहाड़ियाँ दक्षिण भारत में यानी कि केरल में स्थित हैं। और ये आपकी इलायची की पहाड़ियाँ भी दक्षिण भारत में स्थित हैं, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हिमालय पर्वत निम्नलिखित में से किस प्रकार का पर्वत है? ऑप्शन देखकर आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, हिमालय पर्वत एक नवीन वलित पर्वत है, वलित यानी कि मोड़दार पर्वत। और इसके कुछ एग्जाम्पल हैं जैसे कि हिमालय, रॉकी, एंडीज, ये सारे के सारे आपके वलित पर्वत हैं। नेक्स्ट है छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, पारसनाथ। और आपके लिए क्वेश्चन है कि पारसनाथ की ऊंचाई कितनी है और यह किस राज्य में स्थित है? अगर आपको आंसर पता है तो बता दीजिए। नेक्स्ट है तीस्ता और देहांग नदियों के बीच आने वाले हिमालय को किस नाम से जाना जाता है?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए असम। और आपके लिए क्वेश्चन है कि कुमाऊं हिमालय किन दो नदियों के बीच आता है? ये क्वेश्चन हमने पिछली वीडियो में बताया था, अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो आपको आंसर पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय की सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी कौन सी है? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, हिमालय की सबसे बाहरी श्रेणी शिवालिक है। एक्चुअली हिमालय को प्रमुख चार भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें सबसे ऊपरी हिमालय है ट्रांस हिमालय, उसके बाद है ग्रेटर हिमालय जिसको हम मुख्य हिमालय भी कह सकते हैं, फिर नीचे आता है निम्न हिमालय अथवा मध्य हिमालय, और फिर सबसे नीचे आता है शिवालिक। और कभी-कभी आपके एग्जाम में सिर्फ ये ऑर्डर पूछ लिया जाता है, उत्तर से दक्षिण, दक्षिण से उत्तर, तो आप इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी चोटी किस राज्य में अवस्थित है? आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, नंदा देवी चोटी उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट है, एलोरा, अजंता, बालघाट, सतमाला और एलिफेंटा की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये सभी महाराष्ट्र में स्थित हैं और ये एलोरा अजंता की गुफा भी महाराष्ट्र में ही स्थित हैं।